जोहार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel Johar Jharkhand study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, आपको पता होगा कि आज अभी कुछ देर पहले झारखंड कैबिनेट ब्रीफिंग हुई, जिसपे काफ़ी छात्र इंतजार कर रहे थे कि झारखंड में टेट परीक्षा के बारे कुछ हो, साथ ही साथ झारखंड में शिक्षकों की नियुक्ति के बारे में कुछ ऐसा वहां पर हो ताकि उनको अच्छा लगे और झारखंड में शिक्षकों की नियुक्ति हो सके, साथ ही साथ टेट परीक्षा हो सके। आज के इस कैबिनेट ब्रीफिंग में ऐसा ही कुछ हुआ है दोस्तों। इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल बताता हूं, साथ ही साथ इसकी सच्चाई भी बताऊंगा कि आखिर क्या कुछ होने वाला है झारखंड में, इसलिए लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें। साथ ही साथ यदि आप khortha की तैयारी करना चाहते हो, JSSC cgl या JSSC या JTET khortha की तैयारी करना चाहते हो, तो हमारे चैनल नए चैनल से जरूर जुड़ें, जिसका लिंक मैंने नीचे दिया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आज की कैबिनेट मीटिंग में क्या कुछ हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं झारखंड टेट परीक्षा के बारे क्या हुआ है। इसके बाद मैं बताऊंगा कि झारखंड शिक्षक, जो झारखंड के शिक्षक बनना चाहते हैं, सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं, उनके लिए क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, झारखंड में जो JTET की नियमावली बन रही थी, काफी दिनों से बन रही है, ये 2019 से ही बन रही है। इस पे कुछ मतलब कहे तो कुछ भी न्यूज नहीं आया है, बस इतना सा न्यूज आया है, इतना कुछ कहा गया है कि झारखंड में जो JTET है उस पे जो नियमावली में संशोधन हो रहा है उस पे मुहर लगी है और वो संशोधन होने होगा। अभी तक उसमें संशोधन नहीं हुआ है, बस इतना ही न्यूज आया है। आप ज्यादा खुश नहीं होइएगा कि झारखंड में JTET परीक्षा बहुत जल्द होने वाला है। बस इतना खुशी है आपके लिए कि प्रस्ताव में मुहर लगा है, दल का गठन किया गया है। ठीक है, अब मैं इसको विस्तार से आगे भी बताऊंगा, उससे पहले आप देख लीजिए कि क्या कुछ हुआ है। इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूं कि क्या कुछ कैबिनेट में हुआ है, सुन लीजिए पहले।
झारखंड सरकारी माध्यमिक विद्यालय शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मचारी नियुक्ति एवं सेवा शर्त नियमावली 2015 में संशोधन के संबंध में यह भी कार्मिक विभाग द्वारा निर्गत अधिसूचना के अनुरूप। प्रस्ताव संख्या छप्पन, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा संशोधन नियमावली 2022 के गठन की स्वीकृति के संबंध में।
तो दोस्तों, आपने सुना कि JTET का जो नियमावली है, जो इसमें गड़बड़ी था, उसके संशोधन के लिए गठन किया गया है। बस इतना ही हुआ है, ज्यादा कुछ नहीं हुआ है। लेकिन आप पेपर में पढ़ते होंगे कि सब कुछ हो गया है, ये कुछ होगा, मुहर लगेगा, लेकिन वैसा कुछ नहीं हुआ है। साथ ही साथ मैं बता दूं, झारखंड में जो शिक्षकों की नियुक्ति होने वाली है और ये स्कूली शिक्षा एवं शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा जो होती है, सरकारी माध्यमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2015 में गठन हुआ है और इस पे संशोधन हो रहा है। जो भी प्रॉब्लम था, जो भी नया नियमावली इसमें ऐड करना है, झारखंड से मैट्रिक इंटर सब कुछ हो रहा है।
तो आप लोग एक बात सोच रहे होंगे दोस्तों कि झारखंड में टेट परीक्षा पहले होगी या पहले शिक्षकों की बहाली होगी उसके बाद टेट परीक्षा होगी। तो मैं आपको बताते आया हूं शुरू से लास्ट तक और अभी भी बता रहा हूं, झारखंड सरकार ने ऐसा प्लान बनाया है कि झारखंड में सबसे पहले शिक्षकों की नियुक्ति होगी, चौबीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी, उसके बाद आपका JTET परीक्षा होगा। JTET होगा, ये मैं कभी नहीं कहता कि JTET नहीं होगा, JTET होगा, लेकिन चौबीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होने के बाद, प्राइमरी टीचरों की नियुक्ति होने के बाद आपका JTET होगा। और जो नेक्स्ट बहाली आएगी सत्तर हजार या जो भी आएगी उस पे आपका नियुक्ति होगा, उस पे आप बहाली के योग्य माने जाओगे। ये मैं नहीं कह रहा, मैं तो चाहता हूं कि टेट परीक्षा हो, लेकिन ये नहीं हो रहा है, यही सच है। आप देख सकते हो अभी कैबिनेट में जो आया JTET के बारे जो प्रस्ताव आया या जो भी गठन किया गया है उस पे अब इसमें बहाली का भी नोटिस आया है ना, बहाली आया। जैसे सरकारी माध्यमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली दो हज़ार पंद्रह में भी संशोधन के बारे जो न्यूज आया है, जो हुआ है वो आपके पास आया, यानी शिक्षकों की नियुक्ति बहुत जल्द होने वाली है। उसके बाद आपका JTET परीक्षा होगा। ये नियमावली में संशोधन हो रहा है, सरकारी माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति में संशोधन हो रहा है, यानी संशोधन क्या होगा, सिर्फ उसमें झारखंड से मैट्रिक इंटर होना चाहिए, ये कुछ इस पे ऐड होगा और कुछ ऐड तो होने वाला नहीं है। साथ ही साथ वो होगा कि आपका और एक <clears throat> कहने का मतलब है कि परीक्षा के माध्यम से बहाली होगी। ऐसा नहीं कि जो पहले पास हो गए हैं, टेट पास हो गए हैं, उनको सीधी नियुक्ति तो होने वाला है नहीं। तो सरकारी माध्यमिक शिक्षक नियुक्ति नियमावली दो हज़ार पंद्रह का वो गठन हुआ है, वही कुछ हुआ है और ज्यादा कुछ नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता देता हूँ, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि झारखंड में जो शिक्षकों की बहाली आने वाली है, जो आने वाली है उस पर सी टेट को मान्यता मिलेगा तो आपको फायदा होगा, क्योंकि JTET तो होने वाला है नहीं पहले वाले नियुक्ति में। तो अगर सी टेट को मौका मिल जाता है तो उन सभी छात्रों को मौका मिल जाएगा जो दो हज़ार सोलह से लेकर इक्कीस तक सी टेट पास हैं और जो दो हज़ार बाईस में भी सी टेट पास हो गए हैं। काफी लोग अभी भी पास हो गए होंगे, तो उनको मौका मिल जाएगा। वे छात्र भी आंदोलन कर रहे हैं और उसका भी खुशखबरी आपको बहुत जल्द मिलेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि पारा टीचरों में पारा टीचरों में जिन्होंने सी टेट पास किया था उनको भी आ, उनको भी सेवा शर्त का लाभ मिला। इसलिए झारखंड का जो शिक्षक बहाली होगा इस पे भी सी टेट को मान्यता दिया जाएगा। और जो भी JTET का वेट कर रहे हैं, मैं उनसे निवेदन करता हूं, भाई आप सी टेट पास कर जाओ, सी टेट पास हो तो आपके लिए फायदा है। JTET होगा लेकिन आपका कब होगा आप खुद बता देना कब होगा नीचे कमेंट बॉक्स में। आपका सेकेंड बार का बहाली जो होगा सत्तर हजार का, चौबीस हजार के बाद जो सत्तर हजार आएगा उस टाइम होगा। इसलिए यदि आप सी टेट पास हैं तो आपके लिए फायदा है और सी टेट वाला को भी अब अपनी आवाज उठानी होगी, तभी आपका झारखंड का शिक्षक बहाली में आपको मौका मिलेगा। फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो, इसके बारे में आपका क्या कहना है, जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।